शकुआए तुरुडे शचर्ट बुड़ेशाय शचितलű क्या हो आप और ने सब। दोस्तों वप आप सब सेफ हो मैं हूँ पिरिंच पत्नानी और आप देखर हाए मेरा चैनल बिंच पत्नानी ओल इंवन तो दोस्तों जैसे कि मैंने बीटन बनाया था आपका बहुत-बहुत शुक्रिया जिन लोगों ने मेरा प्रफोंन देखा है है और सालों के मैसेज़ principle जल से यह हमारा ये गोल है हमारा वह गोल है और जो विग्नेज हैं उनका भी मैसेज़ आılar जाया कि सिए हमने ज़ुरू कर पर यह जो चेप्टर में है पार्ट टू वह उसमें इंक्रूड अपने किया है मोस्ट एफेक्टिव एक्सराइज जो आपकी केलर्ण करने में हेल्प करेंगी और आपको प्रॉपर डायट की इंफॉर्मेशन देगी तो देखें मेरा पार्ट टू झाल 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 कि पलिए सbersOP 1984KD करूम्नु में हों झाल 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 कर दो... आई याओ को खाओ को अबे घुट खोको तो गुटिए ये लड्ट से माले लड़ एका जाओ जुट खुट एकाओ को आई तेए ते जा बांद कि आई दो खिए खुटिए जाओ को तो खोको खोक हुट पर्फेली आयांशिपा भी सुखओ मेज मेज सुखची सुखद ऐसंडर कि एचितो नहीं, फरंट सुखची सुख़वा रचिते दे एचिते यांशिकंवा बंछी较 수े अरी एक्यांशियों दोस्तों आपने जैसे देखा the most effective exercises to burn calories for the beginners तो आप part 1 की exercise आपने देखी जो lighter version था और आपने part 2 की देखी जो थे higher version to burn more calories तो अब भी बात करते हैं दूसरा important topic part 2 का जो है diet तो क्या है diet beginners को माइड में लेके मैं बता रहा हूँ एकदम simple terms है पहले तो question हो कि इतना भंडार होता है beginners के लिए कि इनको पता ही नहीं है कि कहां से शुरू करें जैसे की beginners है बहुत लोग है जिसको सब मालूम होगा schools में पड़े होंगे किताबों में आता होगा protein यह काप यह है है क्या vitamins क्या है fat क्या है in real terms आप समझ रहों पर क्या गया रहा हूं तो पहली जो चीज है वह समझते है कि क्या actually यह सब है टर्मिन दरी तो आए बात करते हैं पहले protein से protein को importance क्यों देते है इसलिए देते क्योंकि वह है अपना मसल मास पकड़ के रखता है ठीक है इसलिए protein हेल्प करता है आपको maintain the muscle mass ठीक है अगर आप बात करते हो carbs की carbohydrates तो वह क्या है काब और इंपोर्टन है कि बॉड़ी के लिए वह energy देती है कि अगर काब्स नहीं लोगे तो energy नहीं आगी energy नहीं आएगी तो work out नहीं होगा समझ रहे हो मेरी बात करते हैं और एक मुद्दा की fats fats क्या है तो fats में options है good fat है bad fat है और fats जो है वो क्या है एक तरह से stored होता है in the form of आपका अगर बननी होता है तो calories तो मेल यह तीन चीज है आप आगे जाके सुनोगे macros तो what is macros the macros is consist of carbohydrates protein and fats ठीक है तो में 3 चीज़े हैं आपको यह ध्यान लखना है और कभी macros पूछे अगर तो आपको अभी मालूम हो जाना चाहिए what is exactly macros तो सब बॉड़ी के लिए important है आपको protein भी इंपोर्टन है carbs भी इंपोर्टन है मेरा यह टार्गेट है weight loss में fat loss में ऐसा नहीं होता है आपका एक शुरुआत है यह beginners के लिए यह प्रॉपर मैं बदा रहा हूं कि आप यह सब इतने calculations में मत पढ़ा करो आपको step by step है किसी को modeling करनी है और उसका physics देखना होए तो उसके उपर उसके उपर भी weight loss का अलग concept होता है अगर आप मोटे हो तो शुरू में आपको यही तरह के से follow करना पड़ेगा तो आए बात करते हैं आगे तो कैसी रहेगी कि उपर उपर से मैं बता रहा हूं वीडियो शॉट करने के लिए कि क्या में चीज़े आपको या दियान में रखना है जैसे protein का बता है तो protein में भी काफी टैप्स के आपको कोई बोलेगा supplements ठीक है नई बेकरनेस के लिए no supplements ठीक है protein आपको हर किसी चीज में mostly मिल जाता है पर आपको अभी calculation यह दिमाग में लगाना है आपको वह वाला calculation भी mathematics आपको यह दिखना है कि आप जो भी चीज लो हो भी ठीक है चाहिए आप पनिल लेते हो तो पनिल में आप देखो सौ ग्राम में कितने ग्राम protein है तो एक यह psychology आपकी डैवलप होनी चाहिए as a beginner क्योंकि यह indicate करता है that you are conscious about your health ओके तो यह चीज़े हैं आप खास ज्यान रखना और यह method चालो रखना कि आपको अभी देखना है कि मैं क्या खा रहा हूं कैसे खा रहा हूं अब आपको वेट लॉस फेट लॉस में मैं एक सिंपल सा बताता हूं कि ज़्यादा आपको लेना है क्या चीज हो सके उतना protein तो दूसरा है आपको काव कितने डालना है तो प्रोटीन से ड तीसरा यह कि आपको फैट जो है वो दोनों के बीच की लेनी है हो सके उतनी कम और फैट माने गुड़ फैट पहले तो मैं आपको बता दूँ बिगिनर्स के लिए ही मैंने आपको बोला था आप सब कुछ ले सकते हूं थोड़ा थोड़ा लो ठीक है आपको मैं खुछ बंद नी कर वा रहा हूं पर आपको यह चीज जाद रखनी है आपके गोल्स के उपर डिपेंड इसका यह मतलब नहीं कि आप सब कुछ खा सकते हो क्या खाना आप खा सकते हो पर हल्दी वहाँ आपको समझ में आजाना चीए नहीं समझें तो एक बार डुबारा समझा रहा हूं पैकेच फूड्स बार का पैकेच फूड्स जो है वह सारे प्रॉसेस फूड्स उसको नहीं खाना ठीक है अगर Ksenika इस वेट लॉस फास्ट करना है तो वेट लॉस फास्ट करना है तो ठीक है और मैं यह कहूंगा कि यह जो चीज यह जो जो old की जो है किस बोड़ी का है उसको क्या वोल्ट है उसके उपर यह फ्लॉक्शुएशन तो अभी आपको यही फोकस करना है और क्या-क्या चीजे कि सुननी है देखनी है और डालनी है ठीक है नॉलेज लेते रहूं सबसे पहले मैं बोलूगा तीन चीजों का जियान रखना आगे जाए आपको ही और करने में मदद करेंगी यह से अभी शुरू आता है तो लो मतलब समझो आपका जो प्राइमरी फैट है जैसे वाटर फैट बोलते हैं वह तूरत कटेगा भी तो ऐसे एक्साइट मिन में ता जाना कि मेरा वेट लॉस हो रहा है आगे जाके यह सब चीजे काम आई भी जो मैं बोल रहा हूं फैट लॉस्ट वेट लॉस्ट जो है वह आपका बीच में अटक भी जाएगा पर वह लोड नहीं लेना आपको अभी शुरू में क्या द्यान लगना ह है आपको यह द्यान रखना है कि आप डाइट सम लोगे पर लो ओल वाला ओल कम डलवा होगे स्पेशली बोलना आपका खाने में और कम डाले आपका क्या है शुगर कंटेंट वह कम होना चीए ठीक है और कम शुगर कम एंड सॉल्ट कम हो सके उतना कम तो यह सारी चीजे है म आप 5 मिल्स कैसे ले तो मैं आपको क्लियर शॉटली बताता हूं कि आपको क्या करना है आप जैसे ही सुबह उठते हो खौट वांप वाटर लेमन के साथ हनी के साथ ठीक है सुबह उठते ही ब्रश करते ही आपको यह लेना है उसके बाद अगर आप बॉनी में वर्काउट क आपको एक गंटे बाद या आदा गंटे बाद जैसी सिचुएशन है आपको एक मिल ले लेना है उसके हर दो घंटे बाद आपको एक एक मिल लेके पूरा दिल क्लोस करना है तो में चीज है कि अगर आप सुबह को आफ्टर वर्काउट ओट्स लो तो ओट्स में क्या है पर सब के मातरा होते हैं तो इन सब उल्जन में मत पढ़ना सिर्फ यह देखना है कि आपको मैं सिंपल दंस में बता रहा हूं कि क्या क्या इंपॉर्टेंट है और जैसे अपना ओट्स आ गया मौनिंग में ठीक है नहीं को फिर अपना बोल वेड ब्रेड जैसे बोलते हैं भिख चल्वेड खास करके मैं एक पीनट बटर फोकस कर सकते हो उसके बार आप पीनट बडर फोकस कर सकते हो उसके साथ लागाने के लिए आप पीनेट भी थोड़ा बहुत ले सकते हो फिर आप नट स्लो नट्स भी बहुत बढ़िया है फ्रूट जो आपका सलाड जो है एक डेस कपल सरी पूरे दिन में एक मिल में आपको बिफोर मेल या शाम को आपको हो सके आफटर संसेट सलाड लो जो है आपको मैं कुछ बनाने करना हूं और ये सारी चीजें जो हैं ये आपको इंक्रीस करेगी अपना वेट लॉस करने में और दूशरी चीज में बहुत गा आप केफीन डालना मत बुलना केफीन माने ब्लैक कॉफी जिसके साथ मेटाबॉलिजम बढ़ेगा आपको आपका जो एक्सराइज का पार्ट है उसको प्रॉपर वर्थ देगा अगर आपका शरील मेटाबॉलिक फॉर्म में तुलन आएगा तो फसीने छूटेंगे फैट हिस्थ छीज़ों का दिखना नाप करती हो तो सामन पाव सकते हो सकते हैं तो आपको यह HOLKFUL करेगा दूसरा हैं कर दि yardım करते हो तो कि अधोर डोरी थोड़ा साधाई या क्योंकि वो चीज आपको stop करती है कहीं नहीं weight loss और fat loss में उसकी जगह आपको क्या लेना है complex carbs complex carbs इसमें helpful रहता है क्योंकि वो है brown rice form में तेक है white rice की जगह brown rice, brown rice क्योंकि आपका जो है वो लेने से आपको पूरा charge रखेगा slow digestive तो आपको भूख भी कम लगेगी तो automatic आपका जो है मिल्स में quantity कम होगी तो यह सारी चीज़ों का ध्यान लगना और आपकी आदर डाल दो green tea वेनेगी कोई सी भी company ना मैं कोई branding कर रहा हूं ना कुछ पर green tea आप add up कर लो rather than normal teas ठीक है तो यह सब चीज़े आप ध्यान लखना follow करना और मेरी guarantee है 30 days challenge में आपको यह बहुत helpful करेगा तो wish you all the best और आप अपनी videos upload करो मुझे tag करो और मुझे बहुत खुशी होगी कि कोई सी भी इन जितने भी subscribers है और कोई से भी यह video देख रहे है उन में से कोई लोगों को भी help हो जाए तो मेरे लिए बहुत बढ़ा काम हो लाइक शेर सब्सक्राइब मत बुलना करना और बैल आइकन को दबाईए ताकि मेरी जितनी भी नेक्ट वीडियो जाए आपको तूरत नोटिविशन मलें तेंक यू